Hello friends, welcome to our YouTube channel gameofinvesting. So guys, इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही शानदार मल्टीबैगर स्टॉक जो कि आपको आने वाले टाइम में बहुत ही अच्छा रिटर्न दे सकता है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको हमारी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। सो गाइस, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक बहुत ही शानदार शेयर जिसका नाम है ट्राइडेंट लिमिटेड। जी हाँ गाइस, पहले हम कंपनी से फ्रेंडशिप करते हैं, उसके बाद इसके आगे एनालाइज करेंगे। इसका, इस कंपनी का मार्केट कैप है 9,580 करोड़, करंट प्राइस चल रहा है 18.8 रुपीज़ और हाई गया हुआ है रुपीज़ 19.4 और लो गया हुआ है इस ईयर का 6 रुपीज़। और स्टॉक की पीई रेशियो भी काफ़ी अच्छी है 29.2, बुक वैल्यू इस समय 6.53 चल रही है, डिविडेंड यील्ड 1.991% है, आर ओ सी 10.2% है, रिटर्न ऑन इक्विटी 10.3% हमें दिख रही है जो कि काफ़ी अच्छी है। फेस वैल्यू 1 रुपीज़ है करंटली। और आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर एंट्री पॉइंट इसमें गुड दिखा रहा है कि ये ओवर जोन, ओवरबॉट जोन के अंदर नहीं है इस समय शेयर, और डिविडेंड भी कंपनी कंटिन्यू पे कर रही है। सो, थोड़ा बहुत कंपनी के बारे में देखते हैं। ये Trident Limited, the flagship company of the Trident Group, is a leading manufacturer of yarn, bath linen, bed linen and wheat straw based paper, chemical and captive power. Currently the company has manufacturing facilities in Punjab and Madhya Pradesh. So guys, इनकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज अभी करंटली पंजाब एंड मध्य प्रदेश के अंदर है। और गाइस, आगे बढ़ने से पहले हम आपके साथ एक रिसेंटली लेटेस्ट न्यूज शेयर करने जा रहे हैं। आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर, Trident stock hits new 52 week high after expanding yarn segment with an investment of 338 crore rupees. So guys, ये काफ़ी बड़ी investment होती है। Trident said that this capacity additions shall further strengthen the position of the company in the textile sector. Trident stock locked at the upper circuit level on Dalal Street during Thursday's trade after the company expanded its yarn segment and also, uh, commenced its commercial operations under the same. Trident has proposed capacity addition of 61,440 spindles and 480 rotos, including other balancing equipment in yarn segment. So guys, आप देख रहे हैं कंपनी बहुत ही ज़्यादा investment कर, की तरफ आगे बढ़ी जा रही है। काफ़ी अच्छी investment आई है इसके अंदर, इस कंपनी के अंदर 338 करोड़ रुपीस की इन्होंने investment करी अपनी यार्न सेगमेंट को इंक्रीज करने के लिए। और आप लास्ट लाइन में देख सकते हैं investment of 338 crore has been made out of the total infusion, rupees 253 crore are external borrowings and 85 crore are from internal accruals. So guys, investors भी काफ़ी इसके अंदर इंटरेस्ट ले रहे हैं कंपनी के अंदर। सो गाइस, आगे चलते हैं, हम इसका चार्ट देख सकते हैं गाइस, अगस्त 2020 में ये अप्रॉक्स 6 रुपीज़ का था और अभी करंटली 18 रुपीज़ से अबव ट्रेड कर रहा है। सो गाइस, आप देख सकते हैं आपका पैसा डबल हो जाता, दो गुना से भी ऊपर चला जाता आपका पैसा। इसने एक ईयर के अंदर काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है गाइस, आप देख सकते हैं। सो ये शॉर्ट टर्म के लिए ही नहीं बल्कि लॉन्ग टर्म के लिए भी काफ़ी अच्छा स्टॉक हो सकता है। गाइस हम इसकी प्रॉज एंड कॉन्स की बात करते हैं। पहले प्रॉज देखते हैं इसके अंदर क्या है। Company has reduced debt, company ने अभी रिसेंटली डेट को अपने रिड्यूस करा है। Company has been maintaining a healthy dividend pay out of 51.08% जो कि काफ़ी शानदार डिविडेंड पे आउट है। इसके अंदर कॉन्स देखें तो stock is trading at 2.88 times its book value, book value से 2.88 टाइम्स ज़्यादा ट्रेड कर रहा है। The company has delivered a poor sales growth of 4.33 over past 5 years. Company has a low return on equity of 11.48% for the last 3 years. Company might be capitalize, capitalizing the interest cost. So guys, ये थे इनके pros and cons. और पीयर कंपैरिजन की बात करें तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं वेल्सपन इंडिया जो कि टॉप पे चल रही है इस समय, उसके बाद आती है हमारी ट्राइडेंट लिमिटेड, जी आप देख सकते हैं मार्केट कैप्स के हिसाब से वेल्सपन इंडिया सबसे ऊपर है। उसके बाद आती है ट्राइडेंट लिमिटेड जो सेकंड नंबर पे इस समय ट्रेड कर रही है। इसके अंदर आप देख सकते हैं काफी शानदार इनका क्वार्टरली प्रॉफिट भी रहा है 147.02% का। और उसके बाद आप देख सकते हैं गारवे टेक भी, इसका भी शानदार है, 7,204 करोड़ का मार्केट कैप है। उसके बाद TCNS clothing company का भी काफ़ी अच्छा है। और इस समय आप देख सकते हैं इन ट्राइडेंट का सब कुछ ही पॉजिटिव के अंदर चल रहा है, कोई भी चीज़ नेगेटिव के अंदर नहीं है करंटली। सो ये काफ़ी अच्छी चॉइस हो सकती है फ्यूचर के लिए। और क्वार्टरली रिजल्ट्स पर नज़र डालें तो हम आप देख सकते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स इनका हर साल इंक्रीजिंग पोजीशन के अंदर जा रहा है। आप देख सकते हैं मार्च 2021 का आपको 237 करोड़ रुपीस देखने को मिलेगा यहाँ पे। और आपको प्रॉफिट बिफोर टैक्स पे नजर डाले तो आप देख सकते हैं 97 करोड़ रुपीस आया है उनका लेटेस्ट, जो कि लास्ट ईयर से कम है, पर अभी कोविड की सिचुएशन को लेके काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है ये देखा जाए तो। नेट प्रॉफिट की बात करें तो 76 करोड़ इन्होंने लेटेस्ट बनाया है और लास्ट ईयर इन्होंने 112 बनाया था। आ, काफ़ी अच्छा है जो नेट प्रॉफिट, और डिविडेंड भी काफ़ी अच्छा पे कर रही है कंपनी। सो गाइस इसके बाद बात करें हम इनकी प्रॉफिट एंड लॉस की, तो प्रॉफिट एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट काफ़ी अच्छा शानदार रहा है कंपनी का। 823 करोड़ रुपीस का 20 मार्च 2021 के अंदर इनका प्रॉफिट, प्रॉफिट रहा है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो आप देख सकते हैं मार्च 2009 से नेगेटिव नेट प्रॉफिट से, और ये अब इतना शानदार मार्च ट्वेंटी, मार्च 2012 के बाद इनका कभी भी माइनस के अंदर नहीं गया है, नेगेटिव नेट प्रॉफिट नहीं गया है, हमेशा प्रॉफिट में रही कंपनी, लॉस में नहीं गई है। आप देख सकते हैं कैसे बढ़ता जा रहा है। और इस, इस साल भी कंपनी ने three, three hundred four crore rupees का शानदार नेट प्रॉफिट अर्न करा है। गाइस इसके बाद हम बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो प्रमोटर्स की काफ़ी अच्छी होल्डिंग है, इनफैक्ट इंक्रीज हो रही है टाइम टू टाइम। आप देख सकते हैं जून लेटेस्ट इनकी 73.2 है, जो कि सितंबर 2020 71.84 से इंक्रीज करके 73.02 की करी गई है। तो गाइस प्रमोटर जब अपनी शेयर होल्डिंग्स बढ़ाते हैं तो आपको पता ही है कि वो काफ़ी कुछ देख के बढ़ाते हैं, काफ़ी सेंटीमेंट्स को MARKET के देख के उसके बाद ही अपनी होल्डिंग्स को इंक्रीज करते हैं। और आप देख सकते हैं इसके अंदर रिटेलर्स का भी काफ़ी अच्छा रेशियो है 22.48 का, काफ़ी अच्छी परसेंटेज है ये। और जो डिविडेंड ट्रेंड है आप देख सकते हैं नो डिविडेंड कट्स है, कोई डिविडेंड कट नहीं करा कंपनी ने। ट्राइडेंट हैड इंक्रीज और maintain dividend levels over the last five years. तो पाँच साल से कंपनी लगातार डिविडेंड पे आउट कर रही है अपने, अपने इन्वेस्टर्स को और मेंटेन करा हुआ एक ही पोजीशन पे या फिर इंक्रीज ही करा है, अब तक लो नहीं करा है। सो गाइज ये बहुत अच्छी बात है, शानदार बात है। सो गाइज अगर आपको हमारी ये एनालिसिस पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और आपको इस वीडियो, इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। और गाइज वीडियो खत्म करने से पहले हम आपको एक अपना छोटा सा टारगेट देते हैं। हमारे हिसाब से काफ़ी जल्दी ये स्टॉक 25 हिट कर जाएगा, रुपीज़ 25। जी हाँ गाइस, पर आप कोई भी इन्वेस्टिंग करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ले ले, हमारे दिए हुए tips के ऊपर कोई भी ट्रे-, ट्रेड ना करे और लोन लेके बिल्कुल भी ट्रेड ना करे, जो वो कि बहुत खतरनाक हो सकता है आपके लिए। सो गाइस हमारे वीडियो के बाद टारगेट रहेगा 50 सब्सक्राइबर्स का। अगर आपको हमारी इन्फॉर्मेशन पसंद आ रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you guys.